Hi, I'm SushmitaBanerjee. तो परसों rabindranath tagore का बर्थडे था अकॉर्डिंग टू बंगाली डेट। तो आज उनके बारे में बात करते हैं ताकि हमें भी उनकी थोड़ी खूबियाँ आ जाए। पिछली बार मैंने वोमेन सेफ्टी के ऊपर एक वीडियो बनाई थी, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हम सबको पता है कि rabindranath tagore अपने नोवेल गीतांजलि के लिए फेमस हुए और इसलिए उन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिला, जिस टाइम पे इंडिया फेमस नहीं था। पूरे एशिया में किसी को भी पहले नोबेल नहीं मिली थी। उन्होंने उस असंभव को संभव करके दिखाया और लाखों करोड़ों लोगों को इंस्पायर किया। तो इससे हमें ये सीखना चाहिए, there is a possible in impossible. दोस्तों, rabindranath tagore उनके नोवेल के लिए फेमस है, लेकिन वो सिर्फ एक अच्छे novelist ही नहीं, एक अच्छे poet, writer, dramatist, painter, musician भी थे और उनको स्विमिंग, जूडो, रेसलिंग, जिम्नास्टिक भी आता था। तो हमें भी उनके जैसा बनना चाहिए, मल्टी टैलेंटेड। ये सब सुनने के बाद तो यही लगता होगा कि वो स्कूल में बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे मार्क्स लाते होंगे, पर असलियत तो ये है कि वो स्कूल में गए ही नहीं। एक्चुअली गए थे, लेकिन उनको वहाँ पे अच्छा नहीं लगा, तो उन्होंने स्कूल छोड़ के घर पे ही पढ़ना स्टार्ट कर दिया। तो इससे क्या सीखना चाहिए? स्कूल छोड़ दो? <laughs> नहीं, break the set rules if needed. Rabindranath Tagore इतने अच्छे थे लिटरेचर में कि अंग्रेज़ों ने उन्हें नाइट उपाधि दी थी, पर थर्टीन अप्रैल 1919 में जालियनवाला बाग हत्याकांड के खिलाफ आवाज़ उठाते हुए रविंद्रनाथ ने वो नाइट उपाधि लेने से इनकार कर दिया। So don't be a minion. Tagore western education system के खिलाफ थे, जो कि उस टाइम अंग्रेज़ हमें दे रहे थे। वो प्रकृति के साथ इंटरेक्शन में बिलीव करते थे। तो एजुकेशन सिस्टम को बदलने के लिए उन्होंने अपने नोबेल प्राइज़ के पैसे से विश्व भारती यूनिवर्सिटी बनाया, जहां पर खुले आसमान के नीचे पेड़ों के साथ पढ़ाया जाता है। तो इससे दो चीज़ें सीखना चाहिए, love the nature and have courage to change. अब मैं ये वीडियो rabindranath tagore के एक कोट से ख़त्म करना चाहूँगी। खुश होना बेहद सरल है, लेकिन सरल होना बेहद मुश्किल है। वीडियो इंस्पायरिंग लगी हो तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को। Good bye and stay motivated.